क्या आप patch-up करना चाहते हैं क्योंकि उन्हें मिस कर रहे हैं और कोई एडवाइस चाहते हैं? मैं मनोवैज्ञानिक Dr Mayurika Das Biswas, स्वागत है आपका your survival model में। इस वीडियो को आखिर तक देखिए, एक अच्छी सी एडवाइस आपको मिल सकती है। जब हम किसी से झगड़ा करते हैं, स्पेशली जिससे हम बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं, तब हम भूल जाते हैं कि हम उसे बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं और उसकी खुशी में हमारी खुशी है। तब हमें जीतना होता है, तब हमारा पूरा फिजियोलॉजिकल सिस्टम एक्टिवेट हो जाता है। हम फाइट और फाइट मोड में होते हैं, यानी कि हमें सिर्फ लड़ना होता है और जीतना होता है। हमारे में से एक हिस्सा ये सोचता है कि अगर मैं इस सिचुएशन में हार गया तो मुझे ज़िंदगी भर हारना पड़ेगा। अगर मैं इस आर्ग्यूमेंट को जीत ना सका तो मेरा Partner यही गलती हर बार दोहराएगा। तो इसलिए हम अड़ जाते हैं कि हमें जीतना है। इसलिए सबसे पहली चीज़ अगर आप patch-up करना चाहते हैं तो वो ये है कि आप रिलैक्स करें। काम डाउन, काम डाउन, शांत हो जाओ वत्स। देखिए, जब आप शांत हो जाएंगे, जब अपने आप को समय देंगे, तब आप ये क्लियरली देख सकेंगे कि मुद्दा कितना इम्पोर्टेंट है। क्या मुद्दा इम्पोर्टेंट है या रिलेशनशिप इम्पोर्टेंट है? अगर आपके Partner ने आपकी बात इस बार नहीं मानी तो क्या सच में इसका मतलब ये है कि वो आपकी बात किसी भी बार नहीं मानेंगे, या वो आपसे प्यार नहीं करते, या वो आपको इम्पोर्टेंस नहीं देते? रिलेशनशिप में आगे बढ़ते रहने के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि आप बहुत सारे इश्यूज़ पे कॉम्प्रोमाइज़ करें और कुछ इश्यूज़ पे बिल्कुल भी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करें। लेकिन कई बार ऐसा होता है कि हम छोटे-छोटे मुद्दों पे लड़ने लगते हैं, जैसे आपने टॉवल बेड के ऊपर क्यों रखी है, या फिर तुमने हज़ार रुपए ज़्यादा कैसे खर्च कर दिए इस चीज़ के लिए, ये इतने की तो थी ही नहीं। हो सकता है ये सब सिंगुलर फ्रीक इंसिडेंसेस है, एक आध बार हुई इंसिडेंसेस है जिनको इतना ज़्यादा तूल देने की ज़रूरत नहीं। या हो सकता है इन सारी चीज़ों से होने वाला जो नुकसान है वो इतना बड़ा नुकसान भी नहीं है जिससे आप उभर नहीं सकते। सो इसलिए रिलैक्स कीजिए, काम डाउन, और अपने आप को सवाल पूछिए कि क्या सच में नुकसान एकदम परमानेंट है? क्या एक बार हुआ है तो हर बार होने लगेगा? अगर जवाब ना है तो जाइए खुद जाके patch-up करने की कोशिश कीजिए।
अगर आप रिलेशनशिप में, ऑफिस में या कहीं पे भी सक्सेसफुल होना चाहते हैं, लोगों के साथ अच्छे रिलेशन बनाना चाहते हैं, तो एक गुण बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, एम्पथाइज कर पाना। एम्पथी के ऊपर बहुत सारे वीडियोस बने हैं, कई कॉर्पोरेट ट्रेनिंग्स इसी मुद्दे के ऊपर होता है। तो देखिए, एम्पथी एक बहुत ही सिंपल सी चीज़ है। एम्पथी का मतलब है दूसरों के इमोशंस को समझ पाना। क्या आप सामने वाले व्यक्ति के इमोशंस को समझ पा रहे हैं? वो किस चीज़ से गुजर रही है, उसे क्या महसूस हो रहा है, वो क्या फील कर रहा है इस वक्त। सो, अगर आप सामने वाले के इमोशंस को, फीलिंग्स को महसूस कर पा रहे हैं और उसे कहें कि हे, मुझे पता है कि तुम्हें गुस्सा आ रहा है, तो मुझे पता है कि तुम्हें डर लग रहा है या तुम चिंतित हो, मुझे पता है कि तुम दुखी हो, मुझे पता है कि तुम गिल्टी फील कर रहे हो। जब आप सामने वाले के इमोशन को पहचान के उसके सामने रखेंगे तो ऑटोमेटिकली सामने वाला शांत होने लगेगा। उदाहरण के तौर पर सामने वाले व्यक्ति को कहना, मुझे पता है कि तुम बहुत ज़्यादा एक्साइटेड थे इसलिए हज़ार रुपये ज़्यादा दे दिए, लेकिन अगले बार शायद आपको इस बारे में और अच्छे से सोचना चाहिए, एक्साइटमेंट में ज़्यादा पैसे ना खर्च हो जाए। इसी बात को अगर आप ऐसे कहेंगे कि क्या तुमने हज़ार रुपये ज़्यादा भर दिए, तुम्हें अकल नहीं आती, तुम तो बस भावनाओं में ही बहते रहते हो, अगर इस प्रकार से आप कहोगे तो ये बहुत ही ज़्यादा एक्यूजेटरी है। इसलिए सामने वाले को एम्पथाइज कीजिए, उसकी इमोशन को समझने की कोशिश कीजिए। हम जो भी करते हैं वो इसलिए करते हैं कि हमारे फीलिंग्स हमको वो काम करने के लिए बाध्य कर देते हैं। अगर कोई हमारे फीलिंग्स को समझने लगे तो फिर हमारी फीलिंग्स रिलैक्स होने लगती है और ऐसा हो ही सकता है जो काम हम नहीं करना चाहते वो हम ना करें, जिस कामों पे हम कंट्रोल बनाना चाहते हैं हमारा कंट्रोल उन चीज़ों पे आ जाए। एक टेक्निक बताती हूँ patch-up का, जो आपने पहले नहीं सुना होगा। जब आप patch-up करना चाहते हैं, सामने वाले के साथ जाके नेगोशिएट करना चाहते हैं, तो फिर जो भी आप कहना चाहते हैं उन सारी बातों को लिख डालिए। एक पूरे पेज पे लिख डालिए जो भी एक्यूजेशंस आपको देनी है। तुम इतने बुरे हो, तुम्हें समझ नहीं आती मेरी फीलिंग्स, तुम बहुत ज़्यादा स्वार्थी हो, जो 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 बोलना है, मैंने तुम्हारे लिए ये किया है, वो किया है, मैंने तुम्हारे लिए कितने सारे पैसे खर्चा किए, मैंने तुम्हें नई फ़ोन ला के दी, जो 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 लिखना है वो सब लिख डालिए। एक बार जब आपने लिख ली है, अब जो भी आपने लिखा है उस चीज़ को 75% रखिए और 25% कैंसिल कर दीजिए, उसमें से 25% कंटेंट निकाल दीजिए।
अब आपके सामने एक नई स्क्रिप्ट है, अब उतनी ज़्यादा बातें नहीं है आपके सामने कहने के लिए, और आप लिखने के बाद थोड़े शांत भी हो गए हैं। भड़ास निकल जाती है ना, हमें जो बोलना था वो हमारे दिमाग से निकल गया, मुंह से निकल गया, पेपर पे आ गया, और अब आप इस स्क्रिप्ट को क्लियरली देख पा रहे हैं कि कितना कहना ज़रूरी है। अब जो भी आपने कंसाइज करके 75% बनाया है उसमें से वापस से 25% काट दीजिए, मटेरियल निकाल दीजिए। अपने कम्युनिकेशन को बहुत ही ज़्यादा स्पेसिफिक बनाना है आपको। हम हज़ार चीज़ें बोलने की कोशिश करते हैं, जैसे कि 5 साल पहले तुम्हारी मम्मी ने मुझे एक सस्ती साड़ी दी थी, 10 साल पहले तुम्हारे पिताजी ने मुझे एक ढंग की घड़ी नहीं दी शादी में। इस तरीके की छोटी-छोटी पुरानी और स्टूपिड बातें हम ले आते हैं आर्ग्यूमेंट में, क्योंकि हमें सामने वाले को चोट पहुंचा के सिचुएशन पे कंट्रोल हासिल करना है। ये नहीं करने का, प्लीज don't do that. इसीलिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है जो भी कहना है पहले उसे लिख दो, फिर उसके बाद उसको फिल्टर कर करके, एडिट कर करके छोटा बना दो। अपने कम्युनिकेशन को बहुत ही स्पेसिफिक रखो, उसे एक बार कहो और चुप रहो। सामने वाला बोलता ही जाएगा, बोलता ही जाएगा, बोलता ही जाएगा, लेकिन विश्वास रखिए कि जो भी आपने कहा है उसके कान में गया है। आपको ऐसा नहीं लगना चाहिए कि बार-बार दोहराने पे आप ज्यादा प्रभावशाली बन जाएंगे। इसलिए बहुत ज्यादा जरूरी है दोहराएं नहीं, बात को एक बार कहिए और वहां पे रुक जाइए। फिर उसके बाद वापस से जब आपको नई बात कहनी हो, समय लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है, उसे फिर से लिखिए, उसे कंसाइज कीजिए और फिर एक बार कहिए एंड that's it. मुझे पता है ये टेक्निक बहुत बड़ा है, मुझे पता है कि जब हम गुस्सा हो जाते हैं तब किसके पास इतना समय होता है, लेकिन इस टेक्निक को दो एक बार आजमाने के बाद आप इसके अच्छे यूजर बन जाएंगे। इसको 10-12 बार अपनाने के बाद आप इसके मास्टर बन जाएंगे। फिर उसके बाद आपको किसी से भी बात करनी हो, आप ऑटोमेटिकली मुद्दे की बात करेंगे, शॉर्ट में बात कहेंगे, सिंपली बात को खत्म करेंगे और हर कोई आपकी बात को ध्यान से सुनेगा। आखिरी चीज है कि मदद मांगो। देखिए, कई बार ऐसा होता है रिलेशनशिप में हमें पता नहीं होता कि हम कहाँ पे गलत है या सामने वाला व्यक्ति कितना ज्यादा सही है। एक बाहर के व्यक्ति का हमें आके समझाना कई बार मदद करता है। इसलिए नेगोशिएशन के लिए किसी आउटसाइडर की मदद लेने में कोई हिचक नहीं होनी चाहिए। किसी आउटसाइडर की मदद लीजिए जो न्यूट्रल पार्टी है और आप दोनों को एक साथ आने में मदद कर सकता है, जो किसी के भी साइड में ज़्यादा नहीं है। ऐसे एक न्यूट्रल इंसान को लाइए और सिचुएशन को सुलझाने की कोशिश कीजिए।
आशा करते हैं ये वीडियो आपको पसंद आया तो लाइक लाइक और सब्सक्राइब सब्सक्राइब अगर आप इस चैनल पे नए आए हैं। आपको क्या लगता है मांडवली करने के लिए यानी कि नेगोशिएट करने के लिए क्या करना चाहिए, इस बात को कमेंट सेक्शन में लिखिए। इस वीडियो को दूसरे दोस्तों के साथ खूब शेयर कीजिए। आपके मूल्यवान समय के लिए धन्यवाद।